नमस्कार, मैं हूं दिव्या। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Pankaj tripathi ने Best Supporting Actor का खिताब किया अपने नाम। मैट्रिक परीक्षा 2025 के रजिस्ट्रेशन की बढ़ी तिथि। action में KK Pathak, तेज बारिश के बीच किया स्कूल का निरीक्षण। जातीय जनगणना पर CM Nitish ने कही ये बात। Virat Kohli को यो-यो टेस्ट का स्कोर फैंस को बताना पड़ा भारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मैट्रिक परीक्षा 2025 के रजिस्ट्रेशन की बढ़ी तिथि। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा उन बच्चों के लिए रजिस्ट्रेशन की डेट बढ़ा दी गई है जो मैट्रिक परीक्षा 2025 में शामिल होने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन डेट को बढ़ाकर 1 सितंबर कर दिया गया है। विलंब शुल्क के साथ नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले बच्चे अपना रजिस्ट्रेशन अब 1 सितंबर तक करवा पाएंगे। मालूम हो कि इससे पहले 23 अगस्त रजिस्ट्रेशन करवाने की अंतिम तिथि थी। समिति द्वारा कहा गया कि कई विद्यालयों के प्रधान द्वारा जमा किए गए रजिस्ट्रेशन फॉर्म का शुल्क अब तक जमा नहीं किया गया है। यह चिंताजनक है। इसके कारण कई विद्यार्थियों का परीक्षा फल काफी अधिक समय तक लंबित रहता है, जो उचित नहीं है। Pankaj tripathi ने Best Supporting Actor का खिताब किया अपने नाम। उनहत्तरवें नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा हुई, जहां Best Supporting Actor का खिताब बिहार के रहने वाले Pankaj tripathi ने मिमी के लिए अपने नाम किया। वहीं मैथिली भाषा में बेस्ट फिल्म का अवार्ड नीरज मिश्रा निर्देशित फिल्म समानांतर को मिला। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का पुरस्कार Pankaj tripathi का दूसरा राष्ट्रीय पुरस्कार है, जो उन्हें मिमी में अपनी बेहतर भूमिका के लिए दिया गया है। मालूम हो कि अभी हाल में ही Pankaj tripathi के पिता की मृत्यु हुई थी। पुरस्कार में सम्मानित होने के बाद एक, एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि यह दुर्भाग्य से मेरे लिए नुकसान और शोक का समय है। अगर बाबूजी होते तो वो मेरे लिए बहुत खुश होते। जब मुझे पहली बार राष्ट्रीय पुरस्कार का उल्लेख मिला तो उन्हें बहुत गर्व और प्रसन्नता हुई। यह राष्ट्रीय पुरस्कार मैं उन्हें और उनके जज्बे को समर्पित करता हूँ। इस समय मेरे पास शब्द नहीं है, लेकिन मैं खुश हूँ और टीम का आभारी हूँ। राजकीय समारोह के रूप में मनाई जा रही B. P. मंडल की जयंती। बिहार के सातवें मुख्यमंत्री बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल की आज जयंती है। ये बिहार के मुख्यमंत्री होने के साथ साथ भारतीय संसद के सदस्य और मंडल आयोग के निर्माता और अध्यक्ष भी रहे। इनकी जयंती हर साल राजकीय समारोह के रूप में बड़े ही उत्साह के साथ मनाई जाती है। साथ ही B. P. मंडल के पैतृक गांव में स्थित उनके समाधि स्थल पर कई तरह के खेलकूद और सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन होता है। इनके योगदान की जितनी ही चर्चा की जाएगी उतनी ही कम है। B. P. मंडल के सम्मान में भारत सरकार द्वारा वर्ष 2001 में डाक टिकट भी जारी किया गया था। साथ ही वर्ष 2007 में एक इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना भी हुई थी। वित्त रहित और अल्पसंख्यक कॉलेजों के शिक्षकों की बहाली प्रोन्नति पर अहम फैसला। बीते दिन पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के विनोद चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा नूर आलम एवं अन्य की ओर से वित्त रहित और अल्पसंख्यक कॉलेजों के शिक्षकों की बहाली प्रोन्नति को लेकर दायर रिट याचिकाओं को निष्पादित करते हुए एक अहम फैसला सुनाया गया।
इस दौरान कोर्ट के द्वारा कहा गया कि राज्य के वित्त रहित एवं संबंधित अल्पसंख्यक कॉलेजों के शिक्षकों की बहाली, प्रोन्नति या उनके या उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई हेतु जो निर्णय कॉलेज की गवर्निंग बोर्ड लेगी, उसके निर्णय से पहले संबंधित विश्वविद्यालय से अनिवार्य अनुमति लेने की बजाय सिर्फ विश्वविद्यालय प्रशासन की स्वीकृति या उनसे परामर्श लेना ही पर्याप्त रहेगा। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने बिहार विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के उक्त धारा संतावन ए में विश्वविद्यालय की कमेटी से पूर्व अनुमोदन की जगह उसे एक प्रभावी परामर्श के आधार पर मानने का आदेश दिया। एक्शन में KK Pathak तेज बारिश के बीच किया स्कूलों का निरीक्षण। इन दिनों बिहार में शिक्षा व्यवस्था के को पटरी पर लाने के लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं और साथ ही लगातार स्कूलों का निरीक्षण भी किया जा रहा है। इसी कड़ी में बीते दिनों KK Pathak तेज बारिश के बीच नालंदा के नगर नौसा हाई स्कूल और मिडिल स्कूल में निरीक्षण करने पहुंचे। इस दौरान उन्होंने स्कूल के बच्चों से सवाल भी पूछा। इसके जवाब को सुनकर वे काफी खुश हुए। वहीं हाई स्कूल के निरीक्षण के दौरान कई खामियां देखने को मिले, जिसे लेकर उन्होंने नाराजगी जताते हुए प्राचार्य को अविलंब इन कमियों को दूर करने का निर्देश दिया। हाई स्कूल के खेल परिसर में बने कमरे में पशु चारा को देखते हुए गुस्सा हो गए। उन्होंने प्राचार्य को कमरे को खाली कर बच्चों के लिए क्लासरूम बनाए जाने का निर्देश दिया। इस दौरान विद्यालय के लाइब्रेरी में भी वे गए, जहां लाइब्रेरी रूम में अंधेरा देख वे प्रधानाध्यापक भड़क गए और जल्द से जल्द लाइट की व्यवस्था करने का निर्देश दिया। इसके साथ ही उन्होंने स्कूलों में कमियों को देखते हुए और भी कई दिशा निर्देश दिए। जातीय जनगणना पर CM Nitish ने कही ये बात। आज बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने जातीय गणना, लालू यादव पर सीबीआई की कार्रवाई और राजभवन व शिक्षा विभाग के बीच तकरार समेत कई अन्य मुद्दों पर मीडिया से बातचीत की। जातीय गणना को लेकर उन्होंने कहा कि इसमें आए आंकड़ों के बाद अब संख्या को सामने नहीं लाया जाएगा, लेकिन इसके अलावा सभी जानकारियों को साझा किया जा सकेगा। उन्होंने बताया कि गणना कोई निजी कार्यक्रम नहीं है, सर्वदलीय बैठक में फैसला हुआ था, सुप्रीम कोर्ट में भी इस पर कोई रोक नहीं है। जाति गणना का काम पूरा हो गया है, सर्वे कर लिया गया है, अब जो आंकड़े आए हैं उसे जानकारी जमा की जा रही। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों के लिए Railway चला रहा है special train. बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा शुरू हो गई है। ऐसे में सभी अभ्यर्थी अपने सेंटर तक पहुंचने के लिए एक शहर से दूसरे शहर सफर कर रहे हैं। इसी को देखते हुए पूर्व मध्य रेल के द्वारा बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षार्थियों के लिए special train की शुरुआत की गई है, जिसमें गाड़ी संख्या शून्य तीन दो दो एक पटना आरा स्पेशल का परिचालन रद्द करते हुए पटना के बक्सर के लिए चलाया जा रहा। गाड़ी संख्या शून्य तीन दो एक चार पटना झाझा स्पेशल को रद्द करते हुए पटना से झाझा के लिए परिचालित किया जा रहा। इसके अलावा गाड़ी संख्या शून्य तीन दो आठ शून्य पटना मोकामा फास्ट पैसेंजर, गाड़ी संख्या एक तीन दो चार तीन Patna Bhabua road intercity express समेत सीतामढ़ी, बैरगनिया, रक्सौल, सिकटा के रास्ते दरभंगा से नरकटियागंज के लिए special train का परिचालन किया जा रहा। बता दें कि कुल 80 प्रतिशत तक की उपस्थिति पहले दिन एक से पांचवीं कक्षा की हुई परीक्षा की दोनों पालियों में देखने को मिली। वहीं पूरे राज्य में कदाचार के मामले में तेईस अभ्यर्थियों के पकड़े जाने की खबर बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने ट्वीट के जरिए दी। साथ ही उन्होंने बताया कि मामले की जांच की जा रही।
साथ ही छपरा के एक केंद्र पर दूसरे के बदले परीक्षा देता अभ्यर्थी पकड़ा गया। बता दें कि आज परीक्षा का दूसरा दिन है। परीक्षा केंद्रों पर अभ्यर्थी सुबह से ही पहुंचे दिखे। वहीं परीक्षा केंद्रों पर शांतिपूर्ण ढंग से परीक्षा कराने के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम भी देखने को मिले। प्रदेश में भारी बारिश को लेकर Orange और yellow alert. बिहार में बारिश का सितम जारी है। प्रदेश के 15 जिलों में भारी बारिश को लेकर Orange और yellow alert मौसम विभाग द्वारा आज जारी की गई थी। प्रदेश के कई हिस्सों में बीते दिनों खूब बारिश हुई। बारिश के कारण किसान राहत की सांस तो ले रहे हैं। हालांकि बीते दिनों तीन लोगों ने अपनी जान तेज बारिश और वज्रपात के कारण गंवा दी। दरभंगा जिले के घनश्यामपुर में बीते दिनों सबसे अधिक बारिश हुई। यहां लगभग एक सौ बाईस दशमलव चार एम एम बारिश दर्ज की गई। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के वैज्ञानिकों के अनुसार अभी आने वाले दिनों तक राज्य में मौसम के हालात कुछ ऐसे ही रहने वाले हैं और रुक रुक कर हल्के से मध्यम स्तर की वर्षा देखने को मिल सकती है। वहीं आने वाले 24 घंटे के दौरान राज्य के उत्तरी और दक्षिणी पूर्व के अधिकांश स्थानों और शेष भागों के अनेक स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश की पूर्वानुमान है। जिला अस्पतालों की स्वास्थ्य व्यवस्था में सुधार के लिए लिए गए यह फैसले। अब जिला अस्पतालों में भी अपनी सेवा जिला मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में स्नातकोत्तर के मेडिकल छात्रों को देना होगा। जिला रेजिडेंसी कार्यक्रम को राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग के शासी बोर्ड ने स्नातकोत्तर छात्रों के लिए अनिवार्य कर दिया गया है, जहां तीन महीने के लिए अस्पतालों में प्रत्येक मेडिकल स्नातकोत्तर विद्यार्थी को पदस्थापित किया जाना है। सिविल सर्जन इन विद्यार्थियों के पदस्थापना के दौरान उनके रहने, भोजन और परिवहन आदि की व्यवस्था करेंगे। उन्नीस जिला अस्पतालों को संबद्ध करने का आदेश राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग के शासी बोर्ड के निर्देश के बाद स्वास्थ्य विभाग द्वारा बिहार की बारह सरकारी और निजी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों के स्नातकोत्तर छात्रों के लिए जारी किया गया है। बता दें कि इस कार्यक्रम को लागू करने का उद्देश्य जिला अस्पतालों की स्वास्थ्य व्यवस्था को बेहतर बनाना है। Bhagalpur तक होगा Purvanchal Express का विस्तार। बहुत जल्द ही बिहार वासियों को उनका पहला एक्सप्रेस वे मिलने वाला है। दरअसल Purvanchal Express के Bhagalpur तक विस्तार करने की संभावना को तलाशने के लिए बहुत जल्द ही एनएचएआई के द्वारा अपने सर्वे कार्य की शुरुआत की जाएगी। इसके साथ ही गोरखपुर, सिलीगुड़ी और रक्सौल दिघवारा हल्दिया एक्सप्रेसवे के निर्माण के लिए बहुत जल्द ही भू अर्जन शुरू होगा। वहीं बिहार की राजधानी पटना में भी दानापुर बिहटा एलिवेटेड रोड बनाने के लिए एजेंसी का चयन इसी महीने किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये सभी बीते दिन केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ हुई बातचीत में कही गई है। project के माध्यम से प्रयोगात्मक पढ़ाई कर सकेंगे कक्षा छह से आठवीं तक के बच्चे। कक्षा छह से आठवीं तक के विज्ञान पाठ्यक्रम को समझाने के लिए project based learning micro improvement कार्यक्रम का शुभारंभ एससीईआरटी निदेशक सज्जन आर द्वारा किया गया। इसका शुभारंभ उन्होंने एनसीईआरटी के सभागार में बीते ही दिनों आयोजित विशेष कार्यक्रम के दौरान किया। बता दें कि यह कार्यक्रम यूट्यूब लाइव ऑनलाइन मोड में आयोजित हुआ, जहां पच्चीस हजार से भी अधिक अधिकारी और शिक्षक शामिल हुए। राज्य भर में मौजूद उनतीस हजार स्कूलों के साठ लाख छात्र छात्राओं को इसमें लाभ मिलेगा। यदि राज्य में project पर आधारित पढ़ाई का यह मॉडल शुरू होता है तो, क्योंकि पढ़ाई का यह माध्यम बच्चों के लिए सुगम होने के साथ साथ काफी रोचक भी होगा। वह बच्चे गतिविधि आधारित और प्रयोगात्मक पढ़ाई कर सकेंगे।
IGIMS अस्पताल में अब रोबोट के जरिए मरीजों के इन बीमारियों का होगा ऑपरेशन। तकनीकी रूप से विकसित राज्य का सबसे बड़ा अस्पताल IGIMS अस्पताल है, जहां बिहार के हर कोने से लोग नंबर लगाकर अपने इलाज के लिए पहुंचते हैं। अब इसी बीच मरीजों की बेहतर सुविधा के लिए इस अस्पताल में एक बड़ी पहल शुरू हुई है, जिसके तहत एक ऑपरेशन थिएटर का निर्माण किया जा रहा, जहां रोबोट अब लीवर, आंत, गॉल ब्लैडर की सर्जरी करेंगे। नई तकनीकों से लैस रोबोट पचासी करोड़ की लागत से IGIMS में लाए जाएंगे। तेज प्रकाश, जो कि IGIMS के इंडोक्रोनोलॉजी विभाग के प्रमुख है, उनके द्वारा बताया गया है कि रोबोट सर्जरी चीरा और दूरबीन वाले सर्जरी के मुकाबले ज़्यादा सटीक और सुरक्षित होता है। इसमें चीरा छोटा लगने के कारण रक्तस्राव और इन्फेक्शन का खतरा कम होता है। मिली जानकारी के अनुसार डॉक्टर पी के झा, जो कि IGIMS में रोबोट सर्जरी का नेतृत्व करने वाले हैं। मालूम हो कि रोबोट सर्जरी दूसरे सर्जरी की तुलना में काफी सुरक्षित रहती है। धक्का मुक्की वाले वीडियो पर Tej Pratap ने कही ये बात। अभी हाल में ही राजद सुप्रीमो लालू यादव के बड़े बेटे और बिहार सरकार में मंत्री गोपालगंज जिला के सिलार कला ग्राम में गए थे, जहां एक धक्का मुक्की का वीडियो वायरल हुआ। इस वीडियो पर उन्होंने सफाई देते हुए कहा है कि घटना वाले दिन एक व्यक्ति ने शराब के नशे में उनके साथ धक्का मुक्की की। Tej Pratap उसे मनाते रहे। अंत में स्थानीय प्रशासन ने उस व्यक्ति को वहां से हटाया। साथ ही Tej Pratap ने आरोप लगाते हुए कहा कि घटना के दो दिन के बाद उस व्यक्ति ने उस घटना का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। इस घटना को लेकर उन्होंने एफआईआर भी दर्ज करवा दी है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष का बड़ा ऐलान। बीते ही दिनों बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा औरंगाबाद में अपने संबोधन में एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा गया कि 2024 के लोकसभा और 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव में पार्टी राज्य में किसी भी दल से चुनावी समझौता नहीं करेगी। उन्होंने कहा है कि हमने संकल्प लिया है कि 2024 में केंद्र में एक बार फिर नरेंद्र मोदी की सरकार बनाएंगे और 2025 में बिहार में सुशासन का भाजपा राज स्थापित करेंगे। इसी संकल्प के तहत हमने अपने सर पर पगड़ी नहीं मुरेठा बांध रखा है। यह मुरेठा मेहनत का प्रतीक है। यह मुरेठा उसी दिन खुलेगा जिस दिन बिहार में भाजपा की सरकार बनेगी। पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व से यह वचन लिया था कि किसी भी सूरत में नीतीश कुमार से समझौता नहीं होगा, जो आज भी कायम है। Virat Kohli को योयो टेस्ट का स्कोर फैंस को बताना पड़ा भारी। अपने योयो टेस्ट का स्कोर फैंस को बताना भारतीय स्टार बल्लेबाज Virat Kohli को भारी पड़ गया। बीसीसीआई की लताड़ का सामना उनकी इस गलती की वजह से पूरी टीम को करना पड़ा। मिली जानकारी के अनुसार एशिया कप से पहले बेंगलुरु के अलूर में भारतीय टीम का कैंप लगा है। योयो टेस्ट देना यहां सभी खिलाड़ियों के लिए अनिवार्य है। मालूम हो कि किंग कोहली ने गुरुवार को इस टेस्ट में सत्रह दशमलव दो स्कोर हासिल किया था। अपने इस स्कोर को उन्होंने इंस्टाग्राम स्टोरी के जरिए अपने फैंस के साथ शेयर किया। उनके इस हरकत के बाद बीसीसीआई ने अन्य खिलाड़ियों को ऐसा करने से रोका और योयो टेस्ट का स्कोर सार्वजनिक रूप से साझा करना कॉन्ट्रैक्ट क्लॉज का उल्लंघन बताया जा रहा।
बीते दिनों हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अनवर करीम खान, उमेश ऋषि देव, नुन्नू गोलू कुमार, भान प्रकाश मौर्य, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, नवल कुमार, राजेश कुमार, सदुल्ला पलवी, जय नरेश पासवान, एमडी साकिर हुसैन, हलेश्वर कुमार, ओम बाबू कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, B. P. मंडल को आप किस रूप में जानते हैं? आप अपना जवाब हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।